हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, वीडियो में हम IIT JEE में जो प्रीवियसली क्वेश्चन पूछे गए हैं वे करेंगे Environmental Chemistry चैप्टर से, और इसमें भी पार्ट वन है। लगभग 40 साल पुराने क्वेश्चन देखेंगे, राइट। सो इसी तरह के काफ़ी चैप्टर्स पे मैं वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, Playlist आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ओके, सो प्लीज़ चेक करें, अदर जो Playlist है वो भी आपको दिख जाएंगी। सिमिलर कंटेंट अगर आपको मैथ्स में चाहिए तो दूसरा चैनल है मेरा Avesh maths, please do subscribe that. Okay, so फिलहाल क्वेश्चंस में स्टार्ट करते हैं। The statement that is not true about ozone is. Now guys, आगे इन स्टेटमेंट्स को पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ आ, कुछ डिटेल्स देना चाह रहा हूं ताकि आपको बाकी क्वेश्चंस भी इससे आसानी से सोल्व कर सके, राइट गाइज। ओके, नाउ सबसे पहले तो आप ये देखें, ozone stands for O three, right, and it is a very toxic gas. Now toxic gas for humans, right, although it prevents about 99.5% of UV radiations, ultraviolet radiations को जो आपकी अर्थ है उस पे आने से रोकती है। ये क्या है, आपकी यूवी लेयर है, ये ओजोन की लेयर है। तो जो सन से आपकी यूवी रेडिएशंस आ रही हैं उन लगभग 99.5% उन रेडिएशंस को रोक देता है, जिससे ह्यूमन का जो एक सर्वाइवल है वो संभव हो पाता है। प्रॉपर जो प्रॉपर टेम्परेचर चाहिए ह्यूमंस को सर्वाइवर के लिए, प्लांट सर्वाइवर के लिए, वो यहाँ पे बन पाता है, राइट गाइस। दूसरा, ये स्ट्रेटोस्फेयर क्या है ये? सो गाइस, हमारी अर्थ के ऊपर डिफरेंट लेयर्स है, मल्टीपल लेयर्स हैं एटमॉस्फेयर की, राइट। जैसे जैसे आप किलोमीटर के ऊपर जाते हो तो डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स आती है। जैसे ऊपर से जा रहे हो सबसे पहली लेयर पड़ती है आपकी ट्रोपोस्फेयर, यानी जो ये zero to about ten kilometres की जो ये वाली लेयर है इसको आप बोलते हो ट्रोपोस्फेयर, जिसमें हम ह्यूमंस हैं सब रहते हैं, ये अर्थ से लेके ऊपर। इसके ऊपर दूसरी लेयर होती है जिसको आप बोलते हो स्ट्रेटोस्फेयर, राइट। ये लगभग टेन टू फिफ्टीन किलोमीटर ऊपर रहती है। हमारे इस चैप्टर में ये दो लेयर्स इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट जो पॉल्यूशन हम पढ़ेंगे इन दो लेयर्स के ही रिगार्डिंग पढ़ेंगे। हालांकि इसके ऊपर जैसे जैसे किलोमीटर आगे बढ़ेंगे और लेयर्स आती हैं, जैसे इसके स्ट्रेटोस्फेयर के ऊपर मेसोस्फेयर आती है, मेसोस्फेयर के ऊपर थर्मोस्फेयर आती है, एंड थर्मोस्फेयर के ऊपर जो फाइनल लेयर है वो आती है exosphere. Okay, so troposphere, then stratosphere, mesosphere, thermosphere and exosphere. So जो ये दो लेयर्स हैं ये वाली, ये हमारी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिएगा, zero to ten and ten to fifty kilometres. Okay guys, now देखिए गाइस, ट्रोपोस्फेयर में बेसिकली आपके जो डस्ट पार्टिकल्स हैं ये क्या है, जैसे आपका डस्ट कहेंगे कि ट्रोपोस्फेयर क्या किस किस चीज से मिलके बना हुआ है। तो ट्रोपोस्फेयर में बेसिकली डस्ट पार्टिकल्स रहते हैं, एयर मूवमेंट जितना भी है हमारा वो इस लेयर में रहता है। क्लाउड फॉर्मेशन जो भी होगी वो ट्रोपोस्फेयर में होती है, समझ रहे हैं नो। एयर है तो ऑब्वियसली डिफरेंट गैसेस भी इसमें होंगी। स्ट्रेटोस्फेयर जो कंपोज्ड ऑफ होता है, जैसे इसमें नाइट्रोजन भी होती है, nitro N two gas, oxygen gas भी है, ओजोन भी होगी इसमें, राइट, और कुछ लिटिल वाटर वेपर्स भी होती हैं इसमें, समझ रहे हैं। तो इन चीजों का आप ध्यान रखिएगा। कुल मिला के अगर आपसे पूछेगा कोई कि क्लाउड फॉर्मेशन किस लेयर में होता है, तो वो आप क्या कहेंगे कि ट्रोपोस्फेयर में। ओके गाइस, ना अब पढ़ें एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन। मैंने आपको बताया मैं इन दो लेयर्स के बारे में पढ़ूंगा, ठीक है। तो जो पोल्यूशन है आपका एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन जो हम पढ़ने वाले हैं, पहला है आपका स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर, राइट, जो इस क्वेश्चन में भी पूछा हुआ है, और दूसरा आपका जो हम पढ़ेंगे वो होता है ट्रोपोस्फेयर के अंदर। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और आप ध्यान से सुनते रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर मत होना। पहले देख लेते हैं ट्रोपोस्फेयर पोल्यूशन। हल्का हल्का सा आइडिया दूंगा क्योंकि कंप्लीट जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ेंगे तो आगे पढ़ते रहेंगे। सो, जैसे ट्रोपोस्फेयर में दो तरह के पोल्यूशन होते हैं। पहला तो gaseous air pollution, obviously, right, gaseous air pollution, और जो दूसरा इसमें होता है वो होता है पार्टिकुलेट मैटर्स का या पार्टिकुलेट पोल्यूशन। जो गैसियस पोल्यूशन में आप देखते हो वो क्या हो जाएगा, जैसे ऑक्साइड्स हैं ऑफ सल्फर, नाइट्रोजन या कार्बन के, ये जैसे एस ओ टू गैस है, एन ओ गैस है, एन ओ टू गैस है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस है, ऑक्साइड्स है, इनकी वजह से जो एयर पोल्यूशन होता है। दूसरा एच टू एस गैस यानी हाइड्रोजन सल्फाइड गैस की वजह से, कभी-कभी हाइड्रोकार्बन्स की वजह से भी आपका इसमें जो पोल्यूशन होगा वो गैसियस एयर पोल्यूशन के अंदर ही आता है, राइट गाइस। Now particulate pollution में क्या होगा कि जैसे आपका स्मोक फॉर्मेशन होती है, देखेंगे आप स्मोक भी आप दो तरह के होते हैं इसमें, reducing smog and oxidising smog. तो रिड्यूसिंग एंड ऑक्सीडाइजिंग स्मोक में आगे क्वेश्चन है उसमें पढ़ लेंगे, तो डस्ट आप टेंशन मत लेना। तो जैसे डस्ट की वजह से जो पोल्यूशन हो रहा है, धूल उड़ती है, मिस्ट है, फ्यूम्स हैं, स्मोक है, तो ये भी जितने भी इन वजह से पोल्यूशन होता है वो सब आपका पार्टिकुलेट पोल्यूशन में होगा। और जो इनके ऑक्साइड जो इन गैसेस की वजह से पोल्यूशन होता है वो गैसियस एयर पोल्यूशन के अंदर आता है। ओके गाइज, नाउ अब जो हमारा मेन है इस क्वेश्चन में पूछा गया है जो कि स्ट्रेटोस्फेरिक पोल्यूशन। हमारे स्ट्रेटोस्फेयर में जो ओजोन है बहुत ही लार्ज क्वांटिटी में होती है ना। ओजोन लेयर बनती कैसे, या ओजोन जो लार्ज अमाउंट में आई है वो क्यों है? ये बेसिकली जब आपकी ऑक्सीजन गैस पे अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस एक्ट करती हैं तो एक रिएक्शन प्रोसीड होना शुरू हो जाती है। कैसे? देखिए O2 पे यूवी रेडिएशंस एक्ट करेंगी, यानी हीट, काफी हाई टेम्परेचर पे हीट हो रही है, और O ये दो डिफरेंट एटम्स में ब्रेक हो जाते हैं। अब क्या होता है, इनमें से एक जब एटम फिर से ऑक्सीजन पे रिएक्शन करता है तो ओजोन लेयर बनती है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ दो रिएक्शन है इसमें, फोटोकेमिकल स्मोक से रिलेटेड और इससे रिलेटेड, तो वो आपको जरूर याद होनी चाहिए। नो, अब रीजन क्या हुआ, ये तो आपकी ओजोन बन गई, लेकिन गाइस जो ये वाली रिएक्शन है ना, ये है क्या कि रिवर्सिबल रिएक्शन है। मतलब कि O से O2 reaction करी, O3 तो बन गई, लेकिन अगेन अगर ओजोन लेयर पे फिर से यूवी लाइट पड़ती है या अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस पड़ती हैं तो ये अगेन ब्रेक हो जाती है, समझ रहे? तो ये क्या है कि ये रिएक्शंस कंटिन्यूअसली चलती रहती है। O O2 से रिएक्ट करेगा, O3 बनाएगा, O3 O इससे यूवी रेडिएशन एक्ट करेंगी तो ब्रेक होके फिर से आ जाएगा। समझ आ रहा है आपको गाइस? तो इस तरह होता रहता है। इसका मतलब जो ये ओजोन है ये थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल होती है, ठीक है। अब क्या होता है, O3 इन दोनों में ब्रेक हो गई और ये O इन O2 में ब्रेक, अ, जुड़ के O3 बना देता है। अगर मैं किसी तरीके से इनमें से किसी को नलीफाई कर दूँ, समझ रहे, अगर नलीफाई कर दूँ तो फ्रॉम ली चैटलियर प्रिंसिपल मैं ये कह सकता हूँ ओवरऑल जो मेरा रिएक्शन है वो लेफ्ट की तरफ मूव हो जाएगा, यानी ओजोन की जो क्वांटिटी है वो डिक्रीज होनी शुरू हो जाती है। बस यहीं पे प्रॉब्लम आ जाती है। यहाँ पे जो इनका जो क्वांटिटी है वो डिक्रीज करने का जो काम है वो कौन प्ले करता है, सीएफसीज, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, जिसको आप फ्रियोन्स भी बोलते हैं, राइट, समझ रहे हैं आप? सो बेसिकली ये क्या है, अगर आपसे कोई सीएफसी के बारे में पूछेगा तो these are non reactive non toxic organic molecules. Now ये सीएफसी आते कहाँ से, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इनके सोर्स क्या है? इनके सोर्स हैं जैसे रेफ्रिजरेटर है, आपके घर में जो फ्रिज है उसमें से सीएफसी आता है, एयर कंडीशंस हैं इसमें आते हैं, या कुछ, आ, इंडस्ट्रीज हैं कि जो कि कंप्यूटर्स को क्लीन करती है, वहाँ पे भी जो वे केमिकल्स यूज करते हैं उससे सीएफसी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स प्रोड्यूस होते हैं। अब क्या होता है, सीएफसी जो आपकी रिलीज हुई एसी से या उससे, तो वे किसी भी गैस के साथ मिलके, एक बार गैस के साथ मिल गई और स्ट्रेटोस्फेयर तक पहुँच जाती है। अब यहाँ जैसी वो स्ट्रेटोस्फेयर तक पहुँची तो इस पे अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस अगेन काम करना शुरू कर देती हैं। अब कैसे करती हैं, देखिए मैंने कहा ये रिएक्शन हो रही थी अब तक, ठीक है। तो अब देखिए सीएफसी यानी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं C F two C L two, ठीक है।
तो अब क्या करता है, इस पे भी यूवी रेडिएशंस काम करती हैं। यूवी रेडिएशन क्या है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस। तो ये क्या करता है, C F two C L two ये ब्रेक हो जाता है। कैसे, एक तो C L dot free radical, और ये क्या कर लेता है again C dot F two C L. ये सब की सब गैसेस हैं गाइस, है ना, ध्यान रखना। तो अब ये क्या है, ये मेरा एक फ्री रेडिकल बन गया। अब फ्री रेडिकल ये अगेन ओजोन के साथ रिएक्शन करता है, एंड we know जो ओजोन है थर्मोडायनेमिकली भी थोड़ा अनस्टेबल है, ये जल्दी ब्रेक हो जाता है। तो ये क्या होगा, इसमें से एक ऑक्सीजन ले लेगा और यहाँ पे ऑक्सीजन गैस बना देता है। समझ रहे आप, इस बात को ध्यान रखिएगा गाइज, ये बहुत जरूरी है। जैसे ही आपके पास ये सी एल ओ डॉट आ गया, ठीक, अब ये क्या करेगा, मैंने क्या कहा था, इनमें से किसी को भी कम करना शुरू कर दे। अब ये क्या करता है, इस ऑक्सीजन को जो ये ब्रेक हो रही थी, बन रही थी, इसको यूटिलाइज करना शुरू कर देता है। कैसे, यहां, यहां पे लिख लेता हूं, देखिए ये अब सी एल ओ जो डॉट है इसको क्या बोलते हैं आप, क्लोरीन मोनोक्साइड रेडिकल, ठीक है। तो अब क्लोरीन मोनोक्साइड रेडिकल अब इस ओ से रिएक्शन करता है तो सी एल डॉट बन जाता है और यहाँ पे एक ऑक्सीजन बन जाती है गैस। समझना आपको गाइस। तो ये जो प्रोसेस है आपका, ये आपको पता होनी चाहिए कि नॉर्मली अगर क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स ना हो तो यह इतनी ही रिएक्शन होती है कि O2 break होगी O में, ये बार एक बार ये ब्रेक हो गया, इसके बाद रिएक्शन इनिशिएट हो जाती है। ऑक्सीजन O2 के साथ रिएक्शन करके O3 बनाएगी, O3 UV के साथ रिएक्शन करके ब्रेक हो जाएगी, ये चलती रहती है। जैसे CF2 आए, CF2 ने कहा रेडिकल बनाया, रेडिकल ने ओजोन के साथ रिएक्शन के ClO dot बनाया, ClO dot ने इसको यूटिलाइज करना शुरू कर दिया। तो ये सारा का सारा फंडा है इसका, जो आपको चीजें पता होनी चाहिए गाइस। ओके, now ozone से रिलेटेड एक, एक कंसेप्ट और है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का, समझ रहे? तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको इसी में पढ़ लेते हैं क्योंकि इसमें क्वेश्चन में भी पूछा गया। अब देखिए गाइस, we know कि N2 plus O2 जब रिएक्ट करती हैं तो 2NO बना देगी, लेकिन ये अंडर नॉर्मल कंडीशंस रिएक्ट नहीं करती, क्योंकि देखिए N2 basically तीन बॉन्ड है तो ज्यादातर ये नॉन रिएक्टिव गैस होती है, क्योंकि तीन बॉन्ड ब्रेक करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो वेरी हाई टेम्परेचर पे ही ये रिएक्शन पॉसिबल होती है। सो, इसका मतलब एट वेरी हाई एल्टीट्यूड यानी स्ट्रेटोस्फेयर के करीब जब इन पे कह देते कि लाइटनिंग स्टार्ट होगी, बिजली पड़ती है, जब टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है अबाउट 1483 केल्विन, इतना हाई टेम्परेचर हो जाएगा, तब ये दो गैसेस मिलके NO गैस बना पाती है। अगेन NO gas we know कि O2 के साथ मिलती है तो यहाँ पे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी बना देती हैं। ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इंस्टेंट रिएक्शन होती है, मतलब जैसे ही NO बनी तो ये O2 के साथ फिर से रिएक्शन करके NO2 बना देता है। समझ में आपको? नाउ ओजोन से रिलेटेड क्या फंडा है इसका? ये, ये है कि जो ये NO है ये O2 के साथ रिएक्शन करा तो NO2 बना दिया। सिमिलरली अगर ये NO O2 के बजाय O3 के साथ भी रिएक्शन कर दे तब भी ये आपकी NO2 gas में कन्वर्ट करता है। यहाँ पे बस साइड में O2 gas एक साइड प्रोडक्ट बन जाता है। समझ में आपको? बैलेंस नहीं किया, बैलेंस कर लीजिएगा आप। तो इस चीज को आप याद रखिएगा कि NO O2 के साथ रिएक्शन करके ऑक्सीडाइज हो जाएगी, सिमिलरली ये O3 के साथ भी ऑक्सीडाइज हो जाती है। आई होप गाइज आपको ये चीजें सारी समझ में आई होगी। Now back to our question, in the stratosphere CFCs release chlorine free radicals Cl which reacts with O3 to give chlorine dioxide radical. ये क्या है गाइज? रोंग। मैंने अभी बताया था आपको क्लोरीन डाइऑक्साइड रेडिकल नहीं बनता है, क्लोरीन मोनोऑक्साइड रेडिकल बनता है। समझना आप गाइज आपको जाने ये क्या कहा था? क्लोरीन मोनोऑक्साइड रेडिकल बनता है जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके वो बनाता है। समझना आपको? क्लोरीन रेडिकल है, क्लोरीन रेडिकल ओजोन के साथ रिएक्ट करके chlorine monoxide. I hope guys आपको समझ आया होगा। तो इसमें नोट ट्रू बताना था, तो यानी ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, इसका मतलब हमारा करेक्ट आंसर है। आगे भी देखें, it is a toxic gas and its reaction with NO gives NO2। समझ गए, अभी बताया था ओजोन टॉक्सिक है और NO के साथ O2 भी और O3 दोनों ही NO2 देती हैं। इसके साथ बस NO2 और O2 भी दे देगी। ओके, सो स्टेटमेंट सही है, आंसर रॉन्ग है। In the atmosphere it is depleted by CFCs, yes this is true. अभी देखा हमने क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स या freons. In the state, uh, in the stratosphere it forms a protective shield against UV radiation. True, true statement अभी देखा आपको, समझाया अभी आपको। ओके, सो हमारा रॉन्ग स्टेटमेंट बताना था, तो correct answer is A. I hope guys आपको ये चीज समझ में आई होगी, बहुत जरूरी चीज थी, राइट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Thermal power plant can lead to, और इनमें से कौन सा है ये हमें सेलेक्ट करना है। और वन बाई वन देखते हैं गाइस, समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। नाउ यूट्रोफिकेशन क्या है? यूट्रोफिकेशन बेसिकली एक टर्म है related to water pollution, right. Now eutrophication एक वर्ड है, अ, जो कि बेसिकली ग्रीक वर्ड है, जो कि डिराइव किया गया है यूट्रोफोस से, E U T R O P H O S.
यूट्रोफोस एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है वेल नॉरिश्ड या एनरिच्ड। समझ में आया आपको? अब होता क्या है, देखिए, due to the excessive use of pesticides, fertilisers, right, या डिटर्जेंट्स, इन सब में बेसिकली नाइट्रेट्स होते हैं या तो फॉस्फेट्स होते हैं। अब जब ये नाइट्रेट्स एंड फॉस्फेट्स पानी में, आपके पानी में चले जाते हैं इनके यूज की वजह से, तो एक्सेसिव एल्गल एंड, अ, जो प्लांट ग्रोथ है वो लेक्स के ऊपर होनी शुरू हो जाती है। जैसे ये, ये देख रहे हैं आप, एक नदी है और इसमें जो ग्रोथ है एल्गई और ये प्लांट ग्रोथ है ऊपर, ये बेसिकली यूट्रोफिकेशन है ना। यूट्रोफिकेशन बेसिकली एक नेचुरल प्रोसेस भी होता है, लेकिन due to the presence of nitrate and phosphates ये क्या होता है ना कि प्रोसेस तेज हो जाता है और कवरिंग ज्यादा हो जाती है ना। अब इसकी वजह से क्या हो जाता है कि जो ऑक्सीजन है अंदर एक्वाटिक एनिमल्स को ऑक्सीजन जाना पहुँचना लिमिटेड हो जाता है। बेसिकली जो ऑक्सीजन है या यह जो सरफेस है इसको क्रॉस नहीं कर पाती, उससे क्या होता है कि जो एक्वाटिक एनिमल्स हैं एंड प्लांट्स हैं वे मरना शुरू हो जाते हैं। तो बेसिकली इस पूरे प्रोसेस को ही आप बोलते हो यूट्रोफिकेशन। सो कुल मिला के पत, आपको क्या पता होना चाहिए, यूट्रोफिकेशन नाइट्रेट्स एंड फॉस्फेट्स की वजह से होता है, जो कि पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर्स या आपके डिटर्जेंट्स, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, इनसे जो आते हैं ये आपके नाइट्रेट एंड फॉस्फेट्स देते हैं, जिससे प्लांट और एल्गल ग्रोथ एक्सेसिव बढ़ जाती है, समझ रहे हैं? और एक्वाटिक एंड प्लांट एनिमल को प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, जिसकी वजह से मर जाते हैं। ये यूट्रोफिकेशन है ना। कहीं भी इसमें थर्मल पावर प्लांट से कुछ आया है, कुछ, कुछ नहीं आया, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है ओजोन लेयर डिप्लीशन। ये हम पिछले क्वेश्चन में देख ही चुके हैं। ओजोन लेयर डिप्लीशन क्या है कि जब स्ट्रेटोस्फेयर में आपकी जो ओजोन लेयर है या ओजोन की जो क्वांटिटी है वो डिक्रीज होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आपकी अर्थ तक पहुँचना शुरू कर देती है और टेम्परेचर बढ़ाना शुरू कर देती है। तो डिप्लीशन किसकी वजह से होता है? Due to the presence of chlorofluorocarbons. And chlorofluorocarbons कहाँ से आते हैं? एसी से, रेफ्रिजरेटर से, एटसेट्रा। तो यहाँ से सीएफसी आते हैं, ठीक है। सीएफसी क्या बनाएँगे? सीएल डॉट। सीएल डॉट क्या बनाते हैं? CL O dot, right guys. So this is are also incorrect answer, ठीक है। ओजोन लेयर डिप्लीशन नहीं है। अगला है blue baby syndrome. Blue baby syndrome basically, अ, पानी में जब नाइट्रेट्स की क्वांटिटी परमिसेबल लिमिट से ज्यादा हो जाती है तब ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। नाउ ब्लू बेबी सिंड्रोम को बेसिकली आप ये इन्फेंट मेथियोमोग्लोबिनोमिया ये भी बोलते हैं, एक बार देख लेना गाइस, ये इतना जरूरी नाम नहीं है, बस समझ रहे हैं आप, है ना। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम को इसको ये भी बोलते हैं। और ये बेसिकली जब कैसे होगा, जब न, ये जरूरी है गाइस, ये इंपॉर्टेंट है, नाइट्रेट्स की क्वांटिटी जब परमिसेबल लिमिट से ज़्यादा हो जाती है तब ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है ना। हमारे वाटर में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग 50 पार्ट्स पर मिलियन यानी 50 ppm मैक्सिमम परमिसेबल लिमिट है, यानी इतना लेस देन या इक्वल टू नाइट्रेट्स प्रेजेंट है तो it is safe for drinking. लेकिन अगर इससे ज़्यादा है तो ये it can cause this BBS, right. समझ आपको। अब बेबी इसमें होता क्या है कि जो बच्चे हैं, इन्फेंट्स हैं, उन वे नीले पड़ने शुरू हो जाते हैं। नीले क्यों पड़ते हैं? हीमोग्लोबिन की कमी से। समझ में आपको ना। हीमोग्लोबिन क्या है? These are blood proteins responsible for carrying oxygen अपनी पूरी बॉडी में, ठीक है, पूरी बॉडी में ऑक्सीजन ले जाते हैं हीमोग्लोबिन। तो जब हीमोग्लोबिन की आ, कमी हो जाती है ब्लू नाइट्रेट्स की होने की ज़्यादा होने की वजह से, तो जो बॉडी है वो नीली पड़नी शुरू हो जाती है। कुल मिला के ये है गाइस। तो इसमें भी आपका थर्मल पावर प्लांट से कुछ है नहीं रोल। अब लास्ट आया एसिड रेन। एसिड रेन क्या है? देखिए गाइस, सिर्फ एसिड रेन में ये मत समझिएगा कि रेन है तो सिर्फ पानी के फॉर्म में ही बरसेगा, समझ रहे हैं? रेन से मतलब सिर्फ एसिड रेन हो गया, इसका बोल दिया इन्होंने, लेकिन एसिड रेन को आप क्या बोल सकते हो कि कुल मिला के एसिड डिपोजिशन, ये ज्यादा करेक्ट वर्ड होता है इसका, समझ रहे? सो मतलब एनी फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेशन, किसी भी तरह का प्रेसिपिटेशन हो रहा हो, चाहे वो रेन की फॉर्म में हो रहा हो, स्नो की फॉर्म में हो रहा हो, फोग की फॉर्म में हो रहा हो, हेल स्टॉर्म्स की फॉर्म में हो रहा हो, ठीक है, या इवन अगर डस्ट भी गिर रही है कुछ, अगर वो है, तो अगर ये सब एसिडिक है तो उसको एसिड डिपोजिशन या एसिड रेन बोलते हैं। नाउ जब मैं बोलता हूं कि ये सब एसिडिक है तो इसका मतलब क्या है कि इसमें एसिडिक कंपोनेंट्स हैं, सच एज सल्फ्यूरिक एसिड या फिर नाइट्रिक एसिड, ये इंपॉर्टेंट है। अगर इनके कम ये प्रेजेंट है इन सब में तो मेरी जो एसिड रेन है वो हो जाती है। समझ में आपको गाइस? नाउ एक बात समझिए पहले गाइस, जब मैं एसिड बोलता हूं इसका मतलब क्या है कि जो आपका नॉर्मल वाटर है, पानी है, जो प्रेसिपिटेशन हो रहा है, रेन हो रही है, उसमें जब मैं ये कह दूंगा कि H2O में एसिडिक कंटेंट ज्यादा हो गया तो इसका मतलब क्या है कि इसकी पीएच नीचे हो गई, पीएच गिर गई इसकी, समझ रहे हैं? तो एक बात आप हमेशा याद रखिए कि इतना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रिपीट होता है कि जो आपका नॉर्मल रेन वाटर है उसकी जो पर, जो पीएच होती है इज 5.6। जब 5.6 से नीचे पीएच होना शुरू हो जाएगी तो मैं कहने लग जाऊंगा कि जो हमारा वाटर है या रेन है वो एसिडिक होना स्टार्ट हो गई। समझ आप? नाउ एक बात समझिए, पीएच है 5.6 यानी इसमें एच आयंस होते हैं, अब एच आयंस वाटर में आए कहाँ से? देखिए गाइस, H2O नॉर्मली आपके CO2 से रिएक्शन करती है, जो आपको H2CO3 बना सकती है। H2CO3 अगेन फर्दर डिवाइड हो सकता है, जो कि H ion and HCO3 negative दे देती है। तो कुल मिलाकर हम ये कह देते हैं कि क्योंकि ये क्या है, वीक एसिड है, तो H आयन इसलिए मिल रहे हैं, जो P 5.6 जो मिल रहा है ना आपको पीएच, वो इन इसकी वजह से मिल रहा है। ठीक, इतना आप समझ के चलिए, कोई अगर पूछेगा ना तो इस तरह का टर्म मान लेना कि यहाँ से एच आयन है। अब ये जो एसिडिक कंटेंट सल्फ्यूरिक एसिड में या ये नाइट्रिक एसिड है, ये वाटर में आता कहाँ से है? भाई रेन पड़ रही है आसमान से, आसमान में कौन सी बोतल रखी है सल्फ्यूरिक एसिड या नाइट्रिक एसिड? अब देखिए होता क्या है, हमारे जो एटमॉस्फेयर में सल्फर डाइऑक्साइड गैस है, राइट, या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस है NO2, राइट। नाउ SO2 जब ऑक्सीडेशन होता है इसका O2 से, उसके बाद ये H2O से रिएक्ट करती हैं तो ये H2SO4 बना देती है। समझ रहे हैं, सल्फर डाइऑक्साइड गैस का ऑक्सीडेशन होता है, फिर वो H2O से रिएक्शन करती हैं पानी के साथ और H2SO4 बना देती है। सिमिलरली NO2 भी जब ऑक्सीडेशन होता है इसका O2 से और उसके बाद ही H2O से रिएक्ट करती हैं तो आपका HNO3 बनाती है। समझ में आपको? नाउ ये जो SO2 है, NO2 है, कहां से आई, ये अलग फंडा है, यहीं पे आपका क्वेश्चन सोल्व होता है। बेसिकली जो ये गैसेस हैं सल्फर डाइऑक्साइड या NO2 डाइऑक्साइड, हमारे majorly burning of fossil fuel से प्रोड्यूस होती है। जैसे आप कोयला जला रहे हो थर्मल पावर प्लांट्स के अंदर, इस तरह से। नाउ वे जो बर्न कर रहे हो आप फॉसिल फ्यूल, उनके अंदर सल्फर और नाइट्रोजनस मैटर प्रेजेंट होना चाहिए, तभी तो सल्फर से SO2 और नाइट्रोजन से NO2 मिलता है, राइट। और फॉसिल फ्यूल्स का एग्जांपल, जैसे आप पावर स्टेशन में क्रूड ऑयल बर्न कर रहे हो, थर्मल पावर प्लांट में, या पेट्रोल यूज कर रहे हो, डीजल यूज कर रहे हो, इस तरह से जितनी भी आपकी मोटर गाड़ियां हैं, ये आपकी जो कार्स हैं, तो इसमें से भी आपका पेट्रोल और डीजल जल रहा है, तो इससे भी सल्फर डाइऑक्साइड और NO2 बन जाती है, जो कि ऑक्सीडेशन के बाद फिर H2O से रिएक्शन करने के बाद H2SO4 एंड HNO3 बना देती है। इसका मतलब आपके एटमॉस्फेयर में HNO3 H2SO4 हो गया और वाटर के साथ जब नीचे पड़ेगी तो एसिड रेन होना शुरू हो जाता है। इतना समझ में आ गया? तो इसका मतलब ये एसिड रेन क्यों हुई? क्योंकि बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल से थर्मल पावर प्लांट में तो एसिड रेन बन रही है। तो मेरा करेक्ट आंसर ये हो गया। आई होप गाइज आपको समझ में आया ना। इसके बाद एक चीज और समझिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो एसिड रेन है भाई, ये हार्मफुल क्यों है?
समझे? सो, और किन किन चीजों के लिए हार्मफुल है? बेसिकली गाइस जो एसिड रेन है इज हार्मफुल फॉर अपने एग्रीकल्चर। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि सीधे सीधे आंसर आएंगे, ये NCERT से डायरेक्ट उठाई हुई मैंने। जैसे एग्रीकल्चर है, ट्रीज हैं, प्लांट्स हैं, इनसे बेसिकली इनको बेसिकली हार्मफुल करता है, क्योंकि जब एसिड इनके ऊपर गिरेगा तो ये खराब हो जाएगी फसल, समझ रहे? और इनके क्या करता है, जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो बहा देता है। भाई एग्रीकल्चर में जो आप पढ़ा कर रहे हो, ट्रीज हैं, प्लांट्स हैं, इन सबको कर देते हैं, समझ रहे गाइस? सिमिलरली जब ये लेक्स या आपकी नदियों में जाता है पानी, तब जो आपकी एक्वाटिक लाइफ है प्लांट्स की या एनिमल्स की, उनको भी हार्मफुल पहुंचाती है। तो लैंड पे भी और आ, आपके समुंदर में भी दोनों हर जगह ये नुकसान पहुंचाती है। सिमिलरली ये जो एसिड रेन्स हैं, ये जो पाइप्स हैं हैवी मेटल से बने हुए होते हैं, उनको भी कोरोड कर देती है, उनमें जंग लगा देती है, कोरोड कर देती है। नाउ हैवी मेटल जैसे आयरन, लेड, कॉपर, इन सबको ये कोरोड कर देती है, समझ रहे हैं? ऑल्सो जैसे आपके मार्बल है, जैसे ताजमहल है ना, वो ऐसे ही मार्बल है, उनको भी कोरोड कर देती है, या उनकी जो बेसिकली, अ, जो, अ, बिल्डिंग्स हैं, बिल्डिंग मटेरियल है, वो खराब कर देती है। तो शो बेसिकली खराब होनी शुरू हो जाती है, समझ में आप गाइज आपको? सो, जैसे इसमें ना एक बहुत कॉमन एग्जाम्पल है जो अभी आपको मैंने बताया ताजमहल का। और ताजमहल बेसिकली व्हाइट मार्बल से बना है, संगे मरमर, जो कि कैल्शियम कार्बोनेट है बेसिकली। तो जब ये for example H two S O four के साथ रिएक्शन करता है तो ये क्या कर देगा, रिड्यूस कर देगा, इसको H A S O four में कन्वर्ट कर दिया, एच टू ओ, और अगेन सी ओ टू गैस निकल गई, समझ रहे? तो कुल मिला के जो आपका मार्बल है उसको डिस्ट्रॉय कर दिया इसने, खत्म कर दिया। तो ये चीजें हैं जो एसिड रेन नुकसान पहुंचाती है, मतलब आपकी लैंड की एनिमल्स की प्लांट लाइफ को भी, एक्वेटिक को भी, जो आपके पाइप्स हैं हैवी मेटल्स उनको कोरोड कर देगी। कोरोड करने के बाद जो पानी वानी उनको में जा रहा है उस वो भी खराब हो जाएगा। मार्बल है, बिल्डिंग है, ये भी खराब हो जाती है, ठीक है। तो ये चीजें आप सबको ध्यान रखनी। आई होप गाइज आपको ये चीजें समझ में आई होंगी। कोई एक बार अगर दिक्कत हो रही है तो एक बार दोबारा सुन लीजिएगा इसको, राइट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The incorrect statements among A and D, A to D regarding acid rain is. अब देखिए, अब तो हमने सबको एसिड रेन का सारा डिस्कशन पढ़ चुके हैं ना, अब इस पर जो भी क्वेश्चन आएगा इतने में ही आ जाएगा। It can corrode water, water pipes, yes this is true statement, incorrect बताना मैं। It can damage structures made of stone, yes this is a true statement. It can not cause respiratory ailments in animals, this is false. ठीक है, बेसिकली अफेक्ट जो डाल रही है एनिमल्स और इन सबको, तो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स डालती है ना। It is not harmful for trees, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट है, ठीक है। तो इसका मतलब इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन से हो गए, सी एंड डी, यानी option C is your correct answer. I hope guys आपको समझ में आएगा, राइट। सो ये चीजें गाइज अब यही रिपीट होती रहती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The condition that indicates a polluted environment is, पहला है 0.03% है CO2 अगर एटमॉस्फेयर में, तो क्या पोल्यूशन में काउंट होगा? मैं आपको देखिए जनरली जो नो, अंदर मतलब प्योर एयर में अंडर नॉर्मल कंडीशंस जो आपकी CO2 है एटमॉस्फेयर में वो लगभग 0.04% रहती है। यानी अगर इससे कुछ ज़्यादा हो गई one percent, two percent, point zero nine percent, point one point, point one zero percent, तो वो थोड़ा मैं कह दूंगा कि यहाँ CO2 की वैल्यू ज़्यादा होती जा रही है। तो point zero three and point zero four लगभग नॉर्मल ही कंडीशन है, तो ये पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट में नहीं काउंट होगा। तो ये मेरा रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। pH of rain water to be 5.6, मैंने आपको एसिड रेन में भी बताया कि जो नॉर्मल रेन वाटर है उसकी पीएच 5.6 होती है, अगर इससे कम होगी तब वो एसिड रेन में काउंट होता है। सो ये भी एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। समझ रहे हैं? रॉन्ग मतलब कि पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट से रिगार्डिंग। यूट्रोफिकेशन, यूट्रोफिकेशन क्या पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट को रिप्रेजेंट करता है? यस, पॉल्यूटेड एनवायरनमेंट को। क्यों? क्योंकि प्लांट जो एक्सेसिव एबनॉर्मल ग्रोथ हो जाती है, प्लांट या एल्गी ग्रोथ जो आपकी लेक्स वाटर बॉडीज के ऊपर, उसको यूट्रोफिकेशन बोलते हैं, और जो कि वाटर पोल्यूशन में काउंट होता है। So this is our correct answer. अगला BOD value of 5 ppm। Now BOD का मतलब क्या है? BOD stands for guys biochemical oxygen demand. Now biochemical oxygen demand क्या है? ये उतना अमाउंट है कि बेसिकली क्या है कि amount of oxygen, oxygen gas required by bacteria to break down organic matter present in certain volume of water. मतलब जैसे कुछ आपने पानी ले लिया, पानी है, समझ रहे, तो और इसके अंदर कुछ ऑर्गेनिक मैटर डाल दिया, कुछ भी है। अब पानी के अंदर जो बैक्टीरिया है इसको ब्रेक डाउन करेंगे, बायोडिग्रेडेबल होना चाहिए उसके लिए ये जो आपका ऑर्गेनिक मैटर ऑब्वियसली, तो जो बैक्टीरिया है इसको ब्रेक डाउन कंप्लीट जब ब्रेक डाउन कर लेंगे तो उन्हें कुछ ऑक्सीजन भी चाहिए भाई, रहन है ना, ऑक्सीजन लेंगे ब्रेक डाउन करने के लिए। तो जितना ऑक्सीजन चाहिए परमिसिबल जो लिमिट है उसको आप बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बोलते हो, समझ रहे। नाउ इसमें दो चीज हैं जो कि आपको याद रहनी चाहिए। क्लीन वाटर के लिए जो बीओडी की वैल्यू है is less than और इक्वल्स टू 5 ppm। ये गाइस थोड़ी सी आपको याद रहनी चाहिए, ठीक है। नाउ अब एक बात फंडा देखिए इसमें, अगर बीओडी ग्रेटर और इक्वल टू हो गई 17 ppm तो मैं ये कह दूंगा कि जो मेरा वाटर है is polluted.
फाइव से कम है, देखिए फाइव सेवनटीन ये है लिमिट, फाइव से कम है तो सेफ फॉर ड्रिंकिंग, पाँच से सत्रह के बीच में है तो मैं कह दूँगा ड्रिंकिंग के लिए सेफ नहीं है, लेकिन इतना ज्यादा पॉल्यूटेड नहीं कहूँगा क्योंकि हाईली पॉल्यूटेड में उसमें नहीं आएगा, ये लिमिट आएगी गाइस आपको इसमें, है ना, लेकिन पॉल्यूटेड तो है लेकिन इतना नहीं। लेकिन एक बार सत्रह से ज्यादा वैल्यू हो गई, सत्रह या सत्रह से ज्यादा, तो वो वेरी पॉल्यूटेड वाटर उसकी टर्म में आना शुरू हो जाता है। तो ये चीज आप जरूर याद रखिए। तो इसका मतलब बायो बीओडी यानी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड आपकी अगर फाइव पीपीएम है तो उससे कम, तो वो क्या है बेसिकली क्लीन वाटर है, पॉल्यूटेड को नहीं रिप्रेजेंट करती, तो ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। आई होप गाइज आपको ये सब चीज समझ में आई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The presence of soluble fluoride ion up to 1 ppm concentration in drinking water is. आपको अब ये बताना है कि अगर फ्लोराइड आपके पानी में एक ppm है तो वो क्या सेफ है टीथ के लिए, हार्मफुल के लिए, किस किस चीज के लिए क्या है मतलब। नाउ गाइस जैसे मैंने अभी आपको बताया था ना कि नाइट्रेट्स अगर, अ, 50 ppm से ज्यादा हो गए तो वो ब्लू बेबी सिंड्रोम होना शुरू हो जाता है, राइट। तो ऐसे ही फ्लोराइड हैं या दूसरे आपके कुछ मेटल्स हैं या आयंस हैं जिनकी परमिसिबल लिमिट दी हुई है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग। वो ये, ये टेबल देखिए, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। जैसे मैंने बताया ये तो गाइस याद ही रखनी पड़ेगी आपको, लेकिन इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन हो जाएँगे बहुत सारे। जैसे फ्लोराइड्स हैं, मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट है वन पीपीएम, यानी वन पीपीएम के लेस देन या इक्वल है तो वो सेफ है, कोई हार्मफुल नहीं है। जैसे इससे ज्यादा होना शुरू हो जाएगा तो वो नुकसान पहुंचाना शुरू कर देगा ह्यूमन बॉडी को। सिमिलरली जैसे लेड और मैग्नीज की मैक्सिमम परमिसेबल लिमिट है पॉइंट जीरो फाइव पीपीएम, आयरन और एल्यूमिनियम की है पॉइंट टू, सल्फेट्स की फाइव हंड्रेड, नाइट्रेट्स की फिफ्टी, ये भी हम पढ़ चुके थे, कॉपर की three ppm, zinc five ppm, cadmium point zero zero five ppm. Now guys ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ये पूछी जाती है, राइट। सो इसका मतलब कि the presence of soluble fluoride ions up to 1 ppm concentration drinking water, यानी 1 ppm है तो यानी सेफ है, कोई नुकसान नहीं है। Is safe for teeth, harmful to skin, harmful for teeth, harmful to bones, यानी यही है, सेफ फॉर टीथ ही समझ में आ रहा है बस एक आंसर सेफ है क्योंकि कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा। नाउ एक चीज आपको बता दूँ क्योंकि इसमें आ गया कुछ चीजें इनमें से रिपीट होती रहती हैं, जैसे फ्लोराइड्स हैं, ये आपके टूथ डिके, अगर इनका क्वांटिटी ज्यादा हो गया तो टूथ डिके होना शुरू हो जाता है दांतों में, है ना। जैसे लेड है, लेड की बात कर रहा हूं, अगर लेड की अगर लेड की क्वांटिटी ज्यादा होनी शुरू हो जाती है तो आपकी जो किडनी है या लीवर है वो डैमेज होना शुरू हो जाता है। अगर आपका जो सल्फेट्स है ये बेसिकली ज़्यादा हो जाता है तो आपको लैक्सेटिव प्रॉब्लम्स होनी शुरू हो जाती है, मतलब जैसे दस्त वस्त होना, पेट खराब होना, ठीक है। नाइट्रेट्स का भी दे बता चुका हूँ, ब्लू बेबी सिंड्रोम होना शुरू हो जाता है। तो कुल मिला के ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए।
Right. So I hope guys आपको ये चीजें समझ में आई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Biochemical oxygen demand is the amount of oxygen required in ppm for the photochemical breakdown of waste present in 1 meter cube, नहीं, for sustaining life in water body, for break, uh, for by bacteria to break down organic waste in a certain volume water sample. Yeah, this is correct answer. See the definition based था guys, right. Anaerobic bacteria to नहीं, एनारोबिक कैसे होगा, एरोबिक होना चाहिए ना गाइस ब्रेक डाउन तो, क्योंकि ऑक्सीजन ले रहा है, ठीक है। तो ये आपका सीज में करेक्ट आंसर है, राइट। एक बात और ध्यान रखिएगा गाइज कि जो मैंने अभी आपको पिछले क्वेश्चन में बताया था, ये पीपीएम, पीपीएम को कभी-कभी आपको मैग-, ये मिलीग्राम पर डेसीमीटर क्यूब में भी दे सकते हैं, मिलीग्राम पर डेसीमीटर क्यूब। तो basically 1 ppm is equals to 1 milligram decimetre cube. तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखिए, राइट। सो फिलहाल जो ये हमारा क्वेश्चन था इसमें C option is correct. Next question देखते हैं। The primary pollutant that leads to photochemical smog is. Now guys अभी मैंने आपको जो पहले क्वेश्चन में ये बताया था ना कि जो एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन में हम जो देखेंगे स्ट्रेटोस्फेरिक एंड, अ, ट्रोपोस्फेयर में देखते हैं। स्ट्रेटोस्फेयर में तो आपका ओजोन लेयर डिप्लीशन हो गया। ट्रोपोस्फेयर में मैंने आपको क्या बताया था कि आपका एक तो ऑक्साइड्स हैं जो गैसियस एयर पोल्यूटेंट हो गया, ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन नाइट्रोजन या सल्फर हो गया, हाइड्रोकार्बन्स हो गया, इनकी वजह से। एक आपको बताया था पार्टिकुलेट पोल्यूटेंट्स हैं कुछ, जैसे dust, smog, fumes, smoke, right. तो ये हो गया ट्रोपोस्फेयर में पोल्यूशन रहता है। तो इसमें स्मोग पढ़ते हैं। बेसिकली स्मोग का वर्ड जो आया है वो स्मोक और फोग से मिलके बनता है, ठीक है ना। जो ये स्मोग है वो बेसिकली टू टाइप्स का है। एक तो आपको बोलते हैं क्लासिकल स्मोक, समझना है, क्लासिकल, और दूसरा होता है फोटोकेमिकल स्मोक, जो कि आपको इस क्वेश्चन में पूछा गया, समझ है ना। जो आपका ये क्लासिकल स्मोक है इसको आप रिड्यूसिंग स्मोक भी बोलते हैं, ये जरूर ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। और जो फोटोकेमिकल स्मोक है उसको आप ऑक्सीडेटिव या ऑक्सीडाइजिंग स्मोक भी बोलते हैं, ठीक है। ये reducing smog, this is oxidising smog. जो क्लासिकल स्मोक है ये तीन चीज से मिलके बनता है, एक तो स्मोक, याद रखिएगा इस, फोग, और दूसरा SO2 गैस भी आ जाती है, ठीक है, समझ में आया ना। अब देखते हैं फोटोकेमिकल स्मोक ये क्या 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 है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है आपका, इसमें तो इतना ही था ना। देखिए ये बात ध्यान रखिए, जो आपका फोटोकेमिकल स्मोक है ये वार्म ड्राई या जो सनी क्लाइमेट है, गर्म जो आपका, जो आपका टेम्परेचर क्लाइमेट के रीजंस हैं, ठीक है, वहां पे बनता है। तो मतलब वार्म हो गया या ड्राई सूखा हो गया, या कह देते हैं कि सनी क्लाइमेट है। सो बेसिकली वहां पे ये वाला ऑक्सीडाइजिंग स्मोक ये बनता है। बनता कैसा है कि, आ, सिंपल वर्ड में बोलूं कि जब आपकी सनलाइट रिएक्ट करती है या एक्ट करती है ऑन अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स या नाइट्रोजन ऑक्साइड्स पे, जब by the action of sunlight, क्योंकि गर्म गर्म एरिया में हो रही है, on unsaturated hydrocarbons and nitrogen oxides, तो अब आपका ये स्मोक बनता है। ये जो अनसेचुरेटेड है हाइड्रोकार्बन या नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हैं, ये कहाँ से आते हैं? ये आपकी फैक्ट्री से, थर्मल पावर प्लांट से, ऑटोमोबाइल से, यहाँ पे बन रहे हैं। समझ में आपको? नाउ जो आपका फोटोकेमिकल स्मोक है वो बेसिकली इसके आ, ये माने कि जब ये आप, मैं कहूँगा कि फोटो केमिकल स्मोक बन गया मेरा, तो मैं ये कहूँगा इसमें मेरे तीन कंपोनेंट्स हैं, एक तो फॉर्मल्डिहाइड, एक एक्रोलिन और एक पीएन, परऑक्सी एसिटाइल नाइट्रेट। ये तीन है। अभी फॉर्मेशन इनकी पढ़ेंगे हम, इंपॉर्टेंट है तो अभी देखते हैं। लेकिन जब मैं ये बोलता हूँ कि जो फोटोकेमिकल स्मोक है वो कॉम्बिनेशन है, तो मैं ये कहूँगा कि ये तीन चीज हैं तो वो फोटोकेमिकल स्मोक बना देती है। ना ये तीन चीज जो है, ये स्मोक तो बन गया, लेकिन इनको बनाता कौन है, समझ है, इनको बनाता कौन है, वो इस क्वेश्चन का आंसर है। प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स, वे पॉल्यूटेंट जो कि मिलके बना रहे हैं इस फोटोकेमिकल स्मोक को। इतना समझ में आया ना? अब आगे देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि जो मेन इसके एक्शन होता बनते कैसे हैं कि जब अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स और नाइट्रोजन जो ऑक्साइड्स हैं, इन पे जब सनलाइट रिएक्ट करती है, एक्ट करती है, तो ये बेसिकली आपके बनते हैं। अब ये जो नाइट्रोजन ऑक्साइड या हाइड्रोकार्बन्स आ रही हैं, ये आई कहाँ से? फोसिल फ्यूल को बर्न करके या ऑटोमोबाइल से, पेट्रोल डीजल को बर्न करके आती है। ठीक है, तो स्टार्ट कैसे होती है? देखिए, स्टार्ट होती है आपकी नाइट्रिक ऑक्साइड से, एनओ। ये इंपॉर्टेंट है गाइस, रिएक्शन आप एक बार देख लेंगे ना, समझ में आ जाएगा। नाइट्रिक ऑक्साइड जब O2 के साथ रिएक्शन करती है in the presence of sunlight, या एच न्यू लिख देता हूं, तो ये ओ, आ, क्या हो जाएगा? अभी हमने पहले पढ़ा था ना, NO O2 या O3 के साथ मिलके NO2 बना देते हैं। ठीक है ना। अगेन जो ये NO2 gas है, ये फिर से जब सनलाइट की रिएक्शन होती है, लाइट इस पे गिरती है, तो फिर से ब्रेक डाउन हो जाता है वापस इसका NO में, यानी NO और यहाँ पे एक O यानी नेसेंट ऑक्सीजन मिल जाता है, ऑक्सीजन एटम। ठीक है, अगेन जब ये ऑक्सीजन, ध्यान से देखिए गाइस, फिर से O2 के साथ रिएक्शन करती है तो ये ओजोन बना देती है। अगेन वही फिर से ओजोन क्या करती है, वही NO के साथ रिएक्शन करके, मैंने क्या बताया था, NO2 NO2 बना देती है। समझ रहे? तो अब हो क्या रहा है, देखिए जो ये मेरा फाइनल ये बन रहे हैं NO2 and O3 ozone, इनका सारा फंड है। जो ये ओजोन है या NO2 है, both are strong oxidising agents. Now जब ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं, ये इजीली रिएक्ट कर लेते हैं आपके जो हाइड्रोकार्बन्स हैं राइट, उनसे हाइड्रोकार्बन्स को रिएक्ट करके इनको कन्वर्ट कर देते हैं आपके तीन मेन उसमें कंपोनेंट्स में, फॉर्मल्डिहाइड, एक्रोलिन एंड परऑक्सीएसिटाइल नाइट्रेट यानी पेन। तो बेसिकली अगर आप इसको देखोगे सी एच फोर जब ओजोन के साथ रिएक्शन करा तो इसने क्या बनाया, formaldehyde plus acrolein and plus आपका बनाया P A N, C H three C double O O O N O two. तो ये क्या है, फॉर्मल्डिहाइड, ये क्या हो गया एक्रोलिन, और ये क्या हो गया पर ऑक्सी एसिटाइल नाइट्रेट पेन। तो ये तीन क्या हो गया, अब समझ में कोशिश करिए आप। एनओ थी जो अनबर्न थी आपके ऑटोमोबाइल से निकली, ये NO2 में कन्वर्ट होगी, NO2 फिर से NO और ऑक्सीजन नेसेंट ऑक्सीजन में ब्रेक हो गई। अब क्या होती है, ये जो ऑक्सीजन है ये O, O2 के साथ रिएक्शन के ओजोन में वो कन्वर्ट हो जाता है। ओजोन फर्दर इसको सी एच फोर हाइड्रोकार्बन को रिएक्ट करके इसमें कन्वर्ट कर देता है। समझ में आपको? अगेन जो ओजोन अगर NO के साथ रिएक्शन करके NO2 में कन्वर्ट कर देगा और NO2 again sunlight के रिएक्शन करके फिर से आ जाएगा, तो ये चेन रिएक्शन है कुल मिलाकर। समझ में आ रहा है गाइज आपको? तो इसका मतलब अगर मैं ये कहूँगा कि प्राइमरी पोल्यूटेंट क्या है that leads to photochemical smog, बिल्कुल मेन पहला तो हाइड्रोकार्बन्स एंड NO, तो या नाइट्रोजन ऑक्साइड्स। तो जो मेरा करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है ना, इसमें बहुत स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो सकते हैं कि बी और सी भी हो सकता है, तो इसको आप थोड़ा सा देख के चलिए। अगर सिंगल वर्ड, अ, करेक्ट आंसर है तो नाइट्रोजन ऑक्साइड लगा दिया, थोड़ा सा इस तरह से सोच के चलिए, क्योंकि बेसिकली रिएक्शन जो स्टार्ट हुई है वो तो NO से ही हुई है ना, नाइट्रोजन के ऑक्साइड से, O3 तो बाद में आया। ठीक है, आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The correct set of species responsible for the photochemical smog. अब देखिए गाइज क्या है, option number C, nitric O, O, O है, रिएक्शन करती है, NO2 में कन्वर्ट हो जाता है, NO2 फिर ब्रेक होता है, O एंड O, NO में, O फिर रिएक्शन करता है, O2 के साथ O3 बन जाता है, एंड O3 हाइड्रोकार्बन्स के साथ रिएक्शन करके फॉर्मल्डिहाइड, एक्रोलिन एंड PAN बना देते हैं। समझ में आपको एक वन लाइन में याद आ गया। तो option number C is your correct answer, right. So next question देखते हैं। Air pollution that occurs in the sunlight is acid rain, oxidizing smog, fog या रिड्यूसिंग स्मोक। तो अभी मैंने आपको बताया था एयर पोल्यूशन में क्या है, ऑक्स-, जो आपका सनलाइट की प्रेजेंस में ऑक्सीडाइजिंग स्मोक हो रहा है, यानी जो आपका फोटोकेमिकल स्मोक है, राइट। ये this is more correct answer, right, okay. तो एसिड रेन है, ये तो सनलाइट का कुछ ऐसा है नहीं, रेन हो रही है, सनलाइट है नहीं है मुझे कुछ मतलब नहीं है। फोग से एक वेग टर्म हो गया, ये कुछ नहीं है इससे। ऑक्सीडाइजिंग या रिड्यूसिंग, ऑक्सीडाइजिंग होता है सनलाइट की प्रेजेंस में, राइट। तो आपको देखिए अब जल्दी जल्दी क्वेश्चन हो रहा है, एक बार समझ रहे हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The region of the atmosphere where clouds form and where we live respectively are. आपको अभी पहले क्वेश्चन में बताया कि जो ट्रोपोस्फेयर है वो अर्थ से ऊपर ये 10 किलोमीटर का ये है डिस्टेंस, तो इसी में ही क्लाउड फॉर्मेशन होती है, इसी में ह्यूमंस रहते हैं, राइट। तो इसका मतलब ट्रोपोस्फेयर, इसका आंसर क्या हो गया, cloud form troposphere, where we live troposphere. तो option B is your correct answer. Next question देखते हैं। The layer of atmosphere between 10 kilometre to 15 kilometre above the sea level is called as, अभी देखा था स्ट्रेटोस्फेयर, राइट। क्यों, देखिए अर्थ 0 टू 10 किलोमीटर में आ गया ट्रोपोस्फेयर, और 10 टू 50 किलोमीटर में क्या आ गया स्ट्रेटोस्फेयर, ठीक है। तो A option correct answer. Next question देखते हैं। The maximum prescribed concentration of copper in drinking water is, ये गाइस टेबल देख लीजिए, मैंने कहा था आपको टेबल याद कर लीजिए। कॉपर की क्या है मैक्सिमम प्रिस्क्राइब्ड लिमिट 3 ppm, तो इसका मतलब ये option number D is your correct answer, right. So guys ये डायरेक्ट ऑप्शंस हैं, तो बस इतना ज्यादा टफ नहीं है गाइस इसमें। अब एक बार आपने कुछ टॉप, आ, कंसेप्ट समझ लिए तो, राइट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। असर्शन एंड रीजनिंग टाइप का क्वेश्चन है। Ozone is destroyed by chlorofluorocarbons in the upper stratosphere, this is correct answer, right. ये अभी हम समझ चुके हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की वजह से, जैसे C F two, C L two हो गया, हमने देखा था, तो this is correct statement. Ozone holes increase the amount of ultraviolet radiation reaching the earth, ये भी हमने देखा था। ओजोन लेयर डिप्लीशन हो गया, ओजोन होल क्रिएट हो गए, ये रिएक्ट कर लेते हैं बेसिकली ओ के साथ, तो जिससे O and O two react नहीं कर पाती ओ थ्री से, ठीक है, ये यूज्ड अप हो जाते हैं, समझे थे हम सब कुछ। तो इसका मतलब क्या है, ओजोन लेयर में होल बनने शुरू हो जाते हैं और यूवी रेडिएशन अर्थ पे पहुँचना शुरू कर देते हैं। ये भी स्टेटमेंट सही है, लेकिन दिस जो ये ए स्टेटमेंट का जो करेक्ट रीजन ये नहीं है। करेक्ट रीजन क्या है, ozone is destroyed by CFC in the upper atmosphere, वो इसलिए रीजन क्या है करेक्ट कि जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं ये बेसिकली क्लोरीन मोनोऑक्साइड रेडिकल बनाते हैं, जो कि आपके ऑक्सीजन एटम के साथ रिएक्शन करके O2 gas में कन्वर्ट कर देते हैं। अब ये क्या होता है, जो फॉर्मेशन है O3 का, जो O and O2 के साथ मिलके बनती थी, वो हैम्पर हो जाती है, ये खत्म होनी शुरू हो जाती है, तो बैकवर्ड रिएक्शन प्रोसीड होगी, O3 बनना कम हो जाता है, ये रीजन है। तो स्टेटमेंट सही है लेकिन रीजन रॉन्ग है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो आपका ऑप्शन नंबर सी है इज करेक्ट, यानी assertion reason are correct but the reason is not the explanation of assertion. Okay, so next question देखते हैं। The upper stratosphere consisting of the ozone layer protects us from the sun's radiation that falls in the wavelength region of. Now basically ये किससे प्रोटेक्ट करती है, यूवी रेडिएशन से। नाउ अल्ट्रावायलेट रेडिएशन किस वेवलेंथ रेंज में आती है, सो अगर आप इस टेबल में देखोगे जो यूवी रेडिएशंस हैं वो 400 नैनोमीटर से 1 नैनोमीटर के बीच में, यानी 1 से 400 के बीच में अगर लाई कर रही है तो आपका करेक्ट आंसर होगा। तो ये तो बाहर ही जा रही है इस रेंज के, ये, ये भी बाहर हो गई रेंज के, ये तो बेसिकली कम हो गई, 1 से कम हो गई ना, 0.8 हो गई, और ये 200 315 है वो इसके रीजन में आ रही है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आपका ये हो गया। नाउ इस पे गाइज यूट्यूब पे बहुत सारी, अ, ट्रिक्स हैं इन, अ, जो रेंज को आप कैसे याद रख सकते हो, बहुत ईजी हो जाएगा और आप एक बार देख लें। मैं भी देख लूंगा, अगर मैं बना दूंगा तो यहाँ पे भी डाल दूंगा, लेकिन आप जरूर देखिएगा, ऑलरेडी प्रेजेंट हैं, ठीक है। सो फिलहाल इसमें डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The compound that is not a common component of photochemical smog, ये आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि जो हालांकि इस क्वेश्चन में फॉर्मल्डिहाइड नहीं दिया है, ओजोन दिया हुआ है, लेकिन कुल मिलाकर आप ये कह सकते हो कि जो स्मोक बन रहा है इसके रीजंस की वजह से बन रहा है। देखिए अब ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो जाएगा आपके लिए। फोटोकेमिकल स्मोक में ओजोन का तो कुछ, देखिए ये तो हो ही गया, ये और ये दोनों एक्रिलोनाइट्राइल और पीएन तो दोनों हैं, लेकिन ओजोन का भी कोई रोल तो है ही ऑब्वियसली, लेकिन क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स का रोल नहीं है, ये तो ओजोन लेयर डिप्लीशन में आता है, फोटोकेमिकल स्मोक में तो नहीं है। तो मैं ये कह दूंगा कि हाँ ठीक है, कंपोनेंट एज सच ये नहीं है, लेकिन रोल तो प्ले करता है ना ये भी, मतलब समझ रहे ना किस सेंस में बोल रहा हूँ। C F two C L two तो कहीं से भी रोल नहीं प्ले कर रहे, तो इसमें ये मेरा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा। इस तरह से देखना है आपको, मोर करेक्ट, समझे आप। सो फिलहाल नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Water samples with BOD values of 4 ppm and 18 ppm respectively are, आपको मैंने गाइज, अ, जो पिछले क्वेश्चन में बताया था, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड या BOD की वैल्यू अगर लेस देन और इक्वल्स टू 5 ppm है तो it is safe for drinking, लेकिन BOD की वैल्यू ग्रेटर और 17 ppm हो जाए it is very polluted water, और अगर BOD इस रेंज में है तो वो not safe for drinking हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से कह देता हूँ। या ये कह दूंगा कि जैसे अगर सपोज 10 ppm ही है, समझ रहे, तो 10 ppm और 17 ppm में, अ, या 18 ppm में कंपेयर करूं तो जिसका ज़्यादा ppm हो गया पार्ट्स पर मिलियन BOD, तो वो ज़्यादा पॉल्यूटेड हो गया, समझ रहे हैं। तो अब इन दोनों सैंपल के दे दिए इन्होंने, एक तो 4 ppm का वाटर है और जो दूसरा है वो 18 ppm का है। अब इसमें बताना है कौन कौन सा है। पहला तो ऑब्वियसली क्लीन हो गया और दूसरा पॉल्यूटेड हो गया, हाईली पॉल्यूटेड इनफैक्ट। तो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो गया, D is your correct answer, right. So next question देखते हैं। The molecule that has minimum और no role in the formation of photochemical smog, obviously अब देख लिया गाइज आपको, NO भी है, फॉर्मल्डिहाइड बनता है तो वो स्मोक बनाता है, है ना, कंपोनेंट एक, ओजोन भी रोल प्ले करती है इंपॉर्टेंट, N2 का कोई रोल नहीं है, ये तो देख लिया था ना हमने गाइज।
ठीक है, अब आपको कंफ्यूजन हो सकता है, आप ये कह सकते हैं यार कि अगर N2 and O2 मिलके NO बना दें तब भी तो ये रोल प्ले कर रहा है, लेकिन गाइज अंडर नॉर्मल कंडीशंस मैं ये कहूँगा कि ये रिएक्शन होती ही नहीं है। जब हाई टेम्परेचर पे जब बिजली कड़केगी तब कुछ होगा ये रिएक्शन। तो इन अंडर नॉर्मल कंडीशन भैया देखो कुछ रिएक्शन तो कुछ भी हो सकती है, लेकिन जब मैं क्वेश्चन सोल्व कर रहा हूँ तो मोर करेक्ट आंसर देखने की कोशिश करूँगा। तो N2 is incorrect in this case ज्यादा, राइट। सो एट एन टू मेरा इसमें क्या हो गया कि कोई भी रोल प्ले नहीं करेगा, तो N two is my correct answer, right. So next question देखते हैं। Taj Mahal is being slowly disfigured and discoloured, this is primary due to, अभी हम देख चुके हैं एसिड रेन की वजह से। क्यों? क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट है जो आपका मार्बल है उस चीज का बना है सी ए सी ओ थ्री, वो एच टू एस ओ फोर या एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन करता है एसिड रेन, जिसमें 5.6 से कम पी एच हो जाता है, तो ये क्या हो जाता है सी एस ओ फोर में कन्वर्ट हो जाएगा H two O and C O two, और इसकी वजह से डिसकलरिंग होनी शुरू हो जाती है। तो ये रीजन है एसिड रेन, आपको मैं ऑलरेडी समझा चुका हूँ। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The higher concentration of which gas in air can cause stiffness of flower buds. ना फ्लावर बड्स की स्टिफनेस क्या है, देखिए ये स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर क्वेश्चन है कि आप ये समझे कि फ्लावर्स हैं वे जो थोड़ा स्टिफ हो गए, सख्त हो गए और टूटना शुरू हो जाते हैं, बेसिकली वो स्टिफनेस है फ्लावर बड्स की। ये बेसिकली होता है due to the presence of या हाई जो amount of S O two gas, sulphur dioxide gas, जब इसकी क्वांटिटी ज़्यादा हो जाने लग जाती है तो it will lead to stiffness of flowers, stiffness of flower buds, और विच इवेंचुअली, जो फ्लावर्स हैं इवेंचुअली टूट के गिरने शुरू हो जाते हैं। ठीक है, ये समझना है। एस ओ टू का बारे में एक और चीज़ बता दूँ आपको, जो एस ओ टू है नॉर्मली जो आपकी आईज हैं उसमें भी इरिटेशन कॉज करती हैं, आपकी आँखों में आँसू आना शुरू हो जाते हैं, लाल होनी शुरू हो जाती हैं। ठीक है, तो ये इस तरह से भी इसका क्वेश्चन पूछा जा सकता था आपको। सो फिलहाल ए करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Peroxyacetyl nitrate P A N an eye irritant. अब देखिए ये याद कर लीजिए कि ये भी एक आई इरिटेंट है, ठीक है, just like S O two is produced by, अभी देख चुके हैं ना गाइस, पी ए एन क्या है, फोटोकेमिकल स्मोक, ऑप्शन डी। यहाँ पे आपको ऑक्सीडाइजिंग स्मोक भी लिख सकते थे, वो भी करेक्ट आंसर होता। देखिए क्लासिकल स्मोक क्या है, रिड्यूसिंग स्मोक है, ये नहीं है, एसिड रेन भी नहीं है, ऑर्गेनिक वेस्ट भी नहीं। आई होप गाइज आपको समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The concentration of dissolved oxygen यानी DO in cold water can go up to. Now guys देखिए जो वो बीओडी वाला क्वेश्चन आया था ना, उससे थोड़ा सा डिफरेंट हो गया। बीओ क्या है कि जो बैक्टीरिया रिक्वायर करते हैं, समझ आपको, और डीओ क्या है कि जो नॉर्मली होती है।
ठीक है, बीओडी क्या है, इतनी तो होनी चाहिए, और डीओ क्या है, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कितनी होती है नॉर्मली ये। सो, ये तो आपको याद होना चाहिए डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन बेसिकली। अब डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की जरूरत क्या है कि जो ऑर्गेनिक मैटर होता है वाटर में वो डिकम्पोज करते हैं बैक्टीरिया, जिनको बैक्टीरिया जो डिकम्पोज करते हैं ऑर्गेनिक मैटर वो कैसे करते हैं कि ऑक्सीजन लेते हैं और उसको डिकम्पोज करते हैं, तो वो वाला है। तो जितनी रिक्वायर्ड है वो तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड हो गई रिएक्शन होने के लिए, अब बैक्टीरिया को कितनी चाहिए और कितनी होती है नॉर्मली वो ये हो गया। सो, इसका तो क्या है आंसर कि जो कोल्ड वाटर है उसका जो डीओ है डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन उसमें 10 ppm होती है generally, can go up to 10 ppm। समझ आया? इससे एक रिलेटेड एक सवाल हो जाता है कि जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन हो गई एयर की, देखिए एयर में, समझ रहे, एयर में होती है, इसमें तो सिर्फ 10 ppm है और इसमें कितनी 2 लाख ppm, समझ रहे हैं आप। अब देखिए कोल्ड वाटर में तो सिर्फ 10 ppm है और एयर में कितनी है 2 लाख ppm। इसी वजह से जो आपका पानी है, वाटर है, आ, वो जल्दी गंदा होना शुरू हो जाता है, समझ रहे हैं? और जो ये आपकी एक्वेटिक प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, वे मरने शुरू हो जाते हैं। तो ये बहुत सेंसिटिव हो जाता है इस, इस, इसकी वजह से, राइट। सो जो आपका करेक्ट आंसर है इज बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The reaction that is not involved in the ozone layer depletion mechanism in the stratosphere is, ये गाइस मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं क्या होता है कि C F two C L two U V के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, सी एल डॉट और C dot F two C L बना रहे हैं। जो ये सी एल डॉट है अगेन ओजोन के साथ रिएक्शन करके सी एल ओ यानी क्लोरीन मोनोक्साइड फ्री रेडिकल बना देते हैं ओ टू। ये सी एल ओ डॉट अब उस ऑक्सीजन को कंज्यूम करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। अब ये सी एल डॉट क्या है, फिर से ओजोन के साथ रिएक्शन करेगी। तो ये मेन तीन रिएक्शंस हैं। तो अगर आप इसमें गौर से देखोगे, ये वाली जो रिएक्शन है वो ये हो गई, ये वाली जो रिएक्शन है वो ये वाली हो गई, राइट। अब इसको देखिएगा, इस ये वाला थोड़ा ट्रिकी है, समझ रहे। अब देखिए एक बात देखिए, नॉर्मली ये जो पहले वाली है वो तो है ही नहीं, ये तो बेसिकली फोटोकेमिकल स्मोक की रिएक्शन हो गई, ठीक है, यानी ये फोटोकेमिकल स्मोक की, ये तो मेरा करेक्ट आंसर है ही। अब सी में क्या है, अब देखिए थोड़ा कंफ्यूजिंग है। अगर सिर्फ आपको ए एक ऑप्शन बताना है तो आप तो इसको देख के मोर करेक्ट करके कि ये तो है ही नहीं स्मोक की है, तो आपका आंसर लगा देंगे, लेकिन इसमें कंफ्यूज नहीं होने का। देखिए एच ओ सी एल है, ठीक है, ठीक है, H O C L present होगा गैस में, हाइपोक्लोरस एसिड। अभी क्या हुआ, सनलाइट के साथ ये भी रिएक्शन कर रहा है, ओ एच डॉट और सी एल रेडिकल में कन्वर्ट हो रहा है ना। कुल मिला के मुझे सी एल नेगेटिव ये रेडिकल करना था जो कि ओजोन के साथ रिएक्शन करे, इसको कर दे। तो कुल मिला के मैं ये कह सकता हूँ मे बी ये हो रही होगी, ठीक है। अब देखिए मल्टीपल रिएक्शंस होते हैं, जितनी हमने पढ़ी है वो तो बेसिक्स है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा, थोड़ा यहाँ पे कंफ्यूजन शुरू होना शुरू हो जाता है। आई होप गाइज आपको समझ आएगा कि ये तो आपको देखते ही समझ में आने जानी चाहिए, राइट। आई होप आपको समझ में आएगा गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Water filled in two glasses A and B, दो, ठीक है, दो ट्यूब है ले ली, चलो एक ग्लास की ए एंड बी, इसमें बीओडी कितना है 10, इस वाले में, इसमें बीओडी कितना है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड 20, ठीक है। अब the correct statement regarding them is A. अब मैंने क्या कहा था, देखिए जो पीने के लिए बीओडी कितना होना चाहिए safe, P less than P या पीएम, और बिल्कुल जैसे जैसे बढ़ती रहेगी पीपीएम तो अनपोल, नो, जो पॉल्यूटेड होता रहेगा वाटर ज़्यादा। तो ऑब्वियसली इसका आंसर क्या हो जाएगा, B is more polluted than A. A भी पॉल्यूटेड है बी से, लेकिन बी ज़्यादा पॉल्यूटेड है ए से। A is more polluted than B, this is wrong हो गया। A is suitable for drinking, नहीं भैया 5 से या 5 से कम होनी चाहिए थी। Both A and B are suitable for drinking, ये भी गलत हो गया। आई होप गाइज आपको ये क्वेश्चन सारे समझ में आए होंगे। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए guys, which is wrong with respect to our responsibility as a human being to protect our environment. Now guys देखिए, restrict, uh, restricting the use of vehicles, yes this, uh, क्या बताना, wrong बताना है, wrong, ये this is correct statement, इससे कम करेंगे यूज तो सही रहेगा। Avoiding use of flood light facilities, yes अगर ये कम यूज करेंगे तो हमारा जो एनवायरनमेंट है वो सही रहेगा। Setting up compost in tin gardens, this is also true, क्यों, क्योंकि आपके जो ये पानी के साथ बह के, अ, नदियों में नहीं जाएँगे। Using plastic bag, this is wrong, plastic bag use करके एनवायरनमेंट फ्रेंडली ये ऑप्शन नहीं है। Less use of plastic bags ज़्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली है। इसका मतलब जो आपका करेक्ट आंसर है is D. I hope guys आपको समझ में आया होगा। इस क्वेश्चन को देखते हैं guys, water filled in two glasses A and B have BOD value of 10 and 20। The correct statement regarding is, मैंने आपको क्या कहा था, देखिए बीओडी जो लेस देन 5 या पीपीएम है तो वो सेफ फॉर ड्रिंकिंग होती है, उससे ज़्यादा पॉल्यूशन ही होता रहता है। जितना पीपीएम बढ़ेगा उतना ज़्यादा पॉल्यूटेड वाटर। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, अगर ये ए है और ये बी है तो B is more polluted than A, क्योंकि पॉल्यूटेड तो दोनों ही है लेकिन B is more polluted than A, right guys. So D option is correct. Next question देखते हैं। The pH of rain water is approximately 5.6, ये ऑलरेडी देख चुके हैं, 5.6 से कम पीएच होना शुरू हो जाएगा तो आपका एसिड रेन होने शुरू हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The condition for this by drinking water is, ये क्या आता है गाइज आपको समझा चुका हूँ, ब्लू बेबी सिंड्रोम। और मैंने कहा था जब पानी में नाइट्रेट्स की वैल्यू 50 से ज़्यादा होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि मैक्सिमम परमिसेबल जो लिमिट है वो 50 पीपीएम है मैक्सिमम, तो अगर इससे ज़्यादा हो गई पीपीएम नाइट्रेट्स की तो आपको ब्लू बेबी सिंड्रोम या ये मिथेमोग्लोबिनेमिया होना शुरू हो जाता है। तो इसमें क्या हो गया, option A is your correct answer, nitrate. इसमें और इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, बस आप नाइट्रेट है, right guys. So next question देखते हैं।
A water sample has ppm level concentration of the following metals, ये हैं। The metal that makes the water sample unsuitable for drinking is, again वही गाइस टेबल, राइट। तो इसमें देखिए आयरन कितना है, पॉइंट टू है वाटर जो हमारा सैंपल दिया हुआ है। तो इसमें देखेंगे जो आयरन है वो पॉइंट टू इसकी परमिसेबल लिमिट है, सो इसका मतलब इसकी वजह से तो नहीं हो रहा है, राइट। मैग्नीज फाइव है, मैग्नीज की वैल्यू पॉइंट जीरो फाइव पीपीएम होनी चाहिए, लेकिन यहाँ फाइव पीपीएम है, इसका मतलब ये पोल्यूशन कॉज कर रहा है, इसका मतलब ये मेरा सही आंसर हो रहा है। अगला भी देखते हैं, कॉपर थ्री पॉइंट जीरो, कॉपर की इसमें थ्री सही है, जिंक फाइव, जिंक फाइव पीपीएम सही है, परमिसेबल लिमिट से मैक्सिमम तक है, इससे कम होती भी तब भी चल जाती, लेकिन ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब जो मेरा मैग्नीज है, this is my correct answer. I hope guys आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे, राइट। कोई डाउट हो, कुछ हो तो मुझे बताइएगा, कुछ क्वेश्चन जो भी रहेंगे वो नेक्स्ट पार्ट में लेंगे। फिलहाल thank you for watching guys, like करें वीडियो को, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Okay guys, bye.